एक लड़का और लड़की थे। उनका नाम आर्यन और रिया था। आर्यन और रिया बचपन के दोस्त थे। वे एक साथ स्कूल जाते थे और एक साथ खेलते थे। बड़े होने के बाद आर्यन और रिया को एक दूसरे से प्यार हो गया। वे एक दूसरे के लिए बहुत खास थे।
अब अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अभी के टाइम पे इस तरीके का एनिमेशन कार्टून स्टोरी पे कंपटीशन बहुत ही ज्यादा कम है और जो लोग भी इस तरीके का एनिमेशन कार्टून वीडियोस अभी के टाइम पे बना रहे हैं उनका चैनल काफी ज्यादा जल्दी वायरल हो रहा है। एग्जाम्पल के लिए आप लोग इन चैनल्स को देख सकते हो और ये सारे के सारे चैनल्स मोनेटाइज्ड हैं, वो भी एआई एप्लीकेशंस का यूज करके। अब बात करते हैं कि आप लोग ऐसा एनिमेटेड कार्टून स्टोरी वीडियो कैसे बनाओगे, वो भी एआई का यूज करके। तो मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल स्टेप्स के साथ इसी वीडियो पे सब कुछ सिखाने वाला हूं। तो वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो, तो स्टेप नंबर फर्स्ट, इसमें हम लोग सीखेंगे स्टोरी को फाइंड आउट करना, वो भी एआई की मदद से। यहाँ पे आप लोग जैसा चाहो वैसा स्टोरी क्रिएट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल एक क्लिक के अंदर। तो कैसे करना चलिए जानते हैं। तो स्टोरी फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को ओपन कर लेना है अपना क्रोम ब्राउजर और यहाँ पे आपको सर्च करना है गूगल बार्ड। इस तरीके से मीनिंग लिखना है, मीनिंग सही से लिखना तभी आपका वेबसाइट ओपन होगा। ये लिख करके सिंपली आपको यहाँ सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ये फर्स्ट वेबसाइट आएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे गूगल बार्ड आपको यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए बोलेगा, क्योंकि हम लोग एआई से स्टोरी वीडियो क्रिएट करने वाले हैं। तो सिंपली आप लोग अपने जीमेल आईडी से अकाउंट क्रिएट कर लेना। क्रिएट करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। और जिन लोग को नहीं पता कि गूगल बार्ड क्या है तो उनको मैं शॉर्टकट में इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। गूगल बार्ड एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप जैसी मर्जी चाहो वैसा स्क्रिप्ट इससे रेडी करवा सकते हो, वो भी बिल्कुल दो मिनट के अंदर और बिल्कुल ही फ्री में। तो यहाँ पे हम लोग स्टोरी क्रिएट करने वाले हैं, तो एक छोटा सा डेमो मैं आपको यहाँ पे क्रिएट करके दिखा देता हूँ। तो आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा इंटर ए प्रॉम्प्ट हेयर, ये वाला बॉक्स। इसमें आपको सिंपली इसको बताना है कि आपको कैसा स्टोरी चाहिए, कौन से लैंग्वेज में चाहिए, कितने वर्ड में चाहिए, ये सब कुछ यहाँ पे आपको टाइप करना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, create a romantic story of girl and boy in Hindi in 500 words with image prompts. यानी कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखा है, देखो क्रिएट ए, यानी कि मेरे लिए एक स्टोरी क्रिएट करो। तो पूछ रहा है कैसा स्टोरी, तो यहाँ पे सिंपली यहाँ पे मैंने जस्टिफाई किया है a romantic story of girl and boy, ये लिखा है मैंने। इसके बाद मैंने इसको ये भी बताया है कि इन हिंदी, मुझे जो स्टोरी चाहिए वो हिंदी लैंग्वेज में चाहिए। आपको जो भी लैंग्वेज में चाहिए, इंग्लिश, बंगाली, उड़िया, मराठी, जो भी लैंग्वेज चाहिए आपको सिंपली यहाँ पे टाइप कर देना है। और मैंने यहाँ पे ये भी टाइप किया है इन 500 वर्ड्स, यानी कि मुझे जो स्टोरी चाहिए वो 500 वर्ड्स में चाहिए। अगर आपको यहाँ पे स्टोरी ज्यादा लंबा चाहिए, 1000 वर्ड्स, 2000 वर्ड्स, 5000 वर्ड्स, तो सिंपली आपको यहाँ पे वो चीज टाइप कर देना है।
इसके बाद मैंने यहाँ पे ये भी लिखा है विथ इमेज प्रॉम्प्ट्स, यानी कि मुझे जो स्टोरी क्रिएट करके दो उसके साथ मुझे उसका इमेज का प्रॉम्प्ट्स भी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली मैंने इसको बता दिया कि मुझे किस टाइप का स्टोरी चाहिए। यहाँ पे टाइप कर देने के बाद सिंपली आपको यहाँ सबमिट का यह बटन दिख जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे थोड़ा सा ये लोडिंग लगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये स्टार घूम रहा है, यानी कि लोडिंग हमारा चल रहा है। ये हमारे लिए स्टोरी फाइंड कर रहा है, स्टोरी राइट कर रहा है और कुछ ही मिनट्स के अंदर हमारे सामने स्टोरी क्रिएट करके दे देगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एक स्टोरी इसने हमारे सामने क्रिएट करके रख दिया है। तो यहाँ पे जो स्टोरी है देख सकते हो यहाँ से स्टार्टिंग है। एक बार की एक बात है, एक छोटे शहर में एक लड़की और लड़का रहा करते थे। यहाँ से हमारी स्टोरी स्टार्ट है और इसने हमें इस स्टोरी का इमेज प्रॉम्प्ट भी रेडी करके दिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, a girl and a boy sitting on a bench in park talking and laughing, ठीक है। तो अगर आप लोगों को ये स्टोरी पसंद नहीं आता, अच्छा नहीं लगता, तो सिंपली आपको यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन व्यू अदर ड्राफ्ट, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आपको दूसरा स्टोरी भी देखने को मिल जाएगा, ड्राफ्ट टू ड्राफ्ट थ्री। और अगर आप लोगों को ये ड्राफ्ट टू ड्राफ्ट थ्री वाला स्टोरी भी अच्छा नहीं लगता तो यहाँ पे आपको रीजनरेट ड्राफ्ट का ये ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक नया स्टोरी और क्रिएट करके दे देगा। फिलहाल एग्जाम्पल के लिए हम लोग इस स्टोरी पे अपनी स्टोरी क्रिएट करने वाले हैं। तो सिंपली आपको इस स्टोरी को यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो यहाँ पे हम लोगों ने स्टेप नंबर वन में सीख लिया कि कैसे आप लोग अपने किसी भी टाइप की स्टोरी को क्रिएट कर सकते हो। अब हम लोग स्टेप नंबर टू में सीखने वाले हैं कि इस स्टोरी रिलेटेड हम लोग इमेजेस को कैसे क्रिएट करेंगे। तो इमेजेस को क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको फिर से अपना गूगल क्रोम पे सर्च बार पे आपको टाइप कर देना है लियोनार्डो ए आई। मीनिंग आप लोग सही से यहाँ पे देख लो, आपको यही चीज टाइप करना है और सिंपली यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ये फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगा, तो सिंपली इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे इस तरीके से एक नया इंटरफेस आएगा और ये आपको यहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए बोलेगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो भी काम करने वाले हैं सब कुछ एआई की मदद से करने वाले हैं। तो सिंपली आपको यहाँ क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कर देना है और आपको अपने जीमेल आईडी से अकाउंट बना लेना है और ये भी बिल्कुल फ्री है। तो सिंपली यहाँ मैं गूगल पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद हम लोग लियोनार्डो एआई वेबसाइट के अंदर सक्सेसफुली इंटर हो जाएंगे, जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पे अभी देख पा रहे हो। और यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज बता दूं कि लियोनार्डो एआई पे आपको यहाँ पे डेली के डेढ़ सौ टोकन ही मिलते हैं, तो आप लोग यहाँ पे डेली के हंड्रेड इमेजेस ही क्रिएट कर पाओगे, जो कि एक स्टोरी वीडियो बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा हंड्रेड इमेज हो जाता है। तो एक तरीके से आपके लिए ये बिल्कुल ही फ्री हुआ और ये डेली के आपको डेढ़ सौ टोकन्स मिलते रहेगा, ठीक है।
तो अब हम लोग जानेंगे कि अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग इमेजेस को कैसे क्रिएट करें। तो उसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है, देख सकते हो एआई इमेज जनरेशन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले डिसाइड करना है कि जो आप इमेजेस क्रिएट कर रहे हो, वीडियोस को क्रिएट कर रहे हो, वो किस प्लेटफॉर्म के लिए कर रहे हो। तो हम लोग यहाँ पे यूट्यूब के लिए क्रिएट कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना रेशियो सेलेक्ट कर लेना है। तो इस साइड पे आओगे, स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे ये दिखेगा 3.2, इस पे आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ से रेशियो सेलेक्ट कर लेना है सोलह रेशियो नाइन, क्योंकि हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियोस को क्रिएट करने वाले हैं। तो अब हम लोग को यहाँ पे इसको प्रॉम्प्ट देना है। यहाँ पे आपको देख रहा होगा ये प्रॉम्प्ट बॉक्स है, तो हम लोग को ये इमेज क्रिएट करके देगा। तो प्रॉम्प्ट को हम लोग यहाँ से कॉपी करेंगे, जहाँ पे हम लोगों ने गूगल बार्ड से स्टोरी को क्रिएट किया था। तो हम लोग का यहाँ पे देखो इमेज प्रॉम्प्ट वन है, तो सिंपली इस इमेज प्रॉम्प्ट वन को इस तरीके से आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको लियोनार्डो एआई पे आना है और सिंपली इस प्रॉम्प्ट बॉक्स में आपको पेस्ट कर देना है। और लास्ट में आप लोग ये चीज लगा देना हाइपर रियलिस्टिक अल्ट्रा एचडी। इससे ये जो इमेज क्रिएट करेगा वो बहुत ही ज्यादा एचडी क्वालिटी में रहेगा, एकदम स्मूथ रहेगा। ये लिखने के बाद सिंपली आपको यहाँ जनरेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपका ये इमेज रेडी करना यहाँ पे स्टार्ट कर देगा। तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा जब तक ये आपका इमेज क्रिएट कर देता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग वेट कर लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसने मुझे यहाँ पे चार इमेजेस क्रिएट करके दे दिया है। तो सिंपली हम लोग यहाँ से वन बाई वन करके इन इमेजेस को यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। अब ये सारे इमेजेस को किस लिए डाउनलोड करना है वो मैं आपको इसी वीडियो पे आगे बताने वाला हूँ। तो सिंपली पहले हम लोग वन बाई वन करके सारे इमेजेस को इस तरीके से डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको सेकंड प्रॉम्प्ट को यहाँ से कॉपी करना है और इसी तरीके से फिर से आपको इमेज क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ से मैं इसके सेकंड प्रॉम्प्ट को कॉपी करता हूँ, फिर चलते हैं यहाँ पे लियोनार्डो एआई वेबसाइट पे और यहाँ से मैं इसके सेकंड प्रॉम्प्ट को यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करके फिर से आपको इमेजेस जनरेट कर लेने हैं। तो सिंपली इस तरीके से अगर आपको पॉपअप आता है तो यहाँ कट का ये बटन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ जनरेट पे क्लिक कर देना है। तो इसी तरीके से आपको वन बाई वन करके सारे प्रॉम्प्ट्स का इमेज यहाँ पे आपको जनरेट कर लेना है और उन इमेजेस को आपको सिंपली डाउनलोड कर लेना है। तो वन बाई वन करके मैं सारे प्रॉम्प्ट्स के इमेजेस को डाउनलोड कर लेता हूँ। तो स्टेप नंबर टू में हम लोगों ने ये भी सीख लिया कि अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग इमेजेस को कैसे क्रिएट करना है। लेकिन यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख पा रहे होगे तो ये सिर्फ एक इमेज है, एनिमेशन नहीं है। जबकि हम लोग इसको अपने स्टोरी में एनिमेशन लगाएंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा, ऑडियंस हमारी यूट्यूब पे ज्यादा इंगेज होगी। तो इस इमेज को अब हम लोग कन्वर्ट करने वाले हैं एनिमेशन में, जो कि हम लोग स्टेप नंबर थ्री में सीखने वाले हैं। तो चलते हैं अब हम लोग अपने स्टेप नंबर थ्री की ओर।
तो उसके लिए आपको अपना गूगल क्रोम फिर से ओपन करना है और आपको यहाँ पे इस बार टाइप कर देना है रनवे एम एल डॉट कॉम, ठीक है। ये लिख करके आपको सिंपली सर्च कर देना है। मीनिंग सही से आप लोग यहाँ पे देख लो। जैसे ही सर्च करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ ट्राई रनवे फॉर फ्री पे क्लिक कर देना है। यानी कि जो भी वेबसाइट्स हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं सब कुछ हम लोगों के लिए यहाँ पे फ्री है और बहुत ही आसान तरीके से हम लोग AI animated cartoon story video create करने वाले हैं। तो सिंपली यहाँ पे हम लोग लॉगिन करेंगे तो साइन अप विथ गूगल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपसे यहाँ पे आपका जीमेल आईडी पूछा जाएगा, तो जिस भी जीमेल आईडी से आप यहाँ पे लॉगिन करना चाहते हो उस पर आप क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा और इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपको यहाँ स्किप पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे स्किप पे तो इस तरीके से एक नया पॉपअप इंटरफेस खोल करके आपके सामने आ जाएगा। तो अब यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है स्टार्ट विथ इमेज, ये वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है क्योंकि हम लोग अपने इमेजेस को एनिमेशन में कन्वर्ट करने वाले हैं। जैसे ही क्लिक करोगे इस तरीके से एक इंटरफेस आएगा। तो सिंपली हम लोगों ने जो इमेजेस को डाउनलोड करा लेनार्डो एआई से, उसी इमेज को यहाँ पे आपको अपलोड करना है, तो आपका इमेज एनिमेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है अपलोड ए फाइल, इस पे आपको क्लिक करना है और जो इमेजेस आप लोगों ने अभी डाउनलोड किए वन बाय वन करके यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। तो जैसे कि मेरा ये वाला इमेज है, यहाँ पे मैं इसको क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लिक करेंगे थोड़ा सा ये यहाँ पे लोडिंग लेगा। ये वाला बॉक्स आप लोग देख सकते हो, ये बॉक्स पहले आपका पूरा फिल होगा, तो तब तक आप लोग यहाँ पे वेट कर लेना। वेट करने के बाद इसके आगे की क्या सेटिंग्स है मैं आप लोगों को क्लियरली इसी वीडियो पे बताने वाला हूँ। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज इस वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, क्योंकि बहुत ही मेहनत से बहुत ही डिटेल में मैं आप लोगों के लिए वीडियो को क्रिएट कर रहा हूँ, तो प्लीज एक लाइक जरूर से कर देना। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका इमेज यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अपलोड हो जाने के बाद हम लोग इसमें मोशन डालेंगे ताकि एक रियलिस्टिक सा फील आए। तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाता है ये कैमरा मोशन, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो जूम वाला बटन है आपको इसको एक बार माइनस कर देना है, ठीक है। माइनस करने के बाद नीचे आपका ये स्पीड का ये दिख रहा है, इसको आपको कम करके यहाँ दो पे ला करके आपको रख लेना है। ये चीज ध्यान देना, तभी आपका एनिमेशन अच्छे तरीके से एनिमेट हो पाएगा। तो सिंपली आपको ये सेटिंग्स करने के बाद यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ये जनरेट यहाँ पे लिखा हुआ है फोर सेकेंड, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करोगे थोड़ा सा लोडिंग लेगा और आपका ये इमेज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एनिमेशन के रूप में ये कन्वर्ट करना स्टार्ट कर रहा है। तो थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसने हमें इमेज से एनिमेशन में कन्वर्ट करके इसने मुझे दे दिया। अब आप चाहो तो यहाँ पे इसको प्ले करके भी देख सकते हो। तो देख सकते हो पहले ये हमारा इमेज था, अभी एनिमेशन में कन्वर्ट हो चुका है। तो सिंपली हम लोग यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको ये बटन दिया हुआ है डाउनलोड वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करोगे ये डाउनलोड होकर के आपके लैपटॉप, पीसी या फिर अगर आप मोबाइल पे कर रहे हो तो आपके मोबाइल में ये चीज आ जाएगा। तो इसी तरीके से हम लोग वन बाई वन करके सारे इमेजेस को यहाँ पे एनिमेशन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो दूसरे इमेज को यहाँ पे एनिमेशन में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आपको ये फर्स्ट वाले को डिलीट करना होगा। तो यहाँ पे ये डिलीट का बटन दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ अपलोड फाइल पे जाना है और यहाँ पे आपको सेकंड इमेजेस को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सिंपली सेकंड इमेज को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको वही सेटिंग्स अप्लाई करना है और वन बाई वन करके सारे इमेजेस को एनिमेशन में कन्वर्ट कर लेना है। I hope ये चीज भी यहाँ पे आप लोग सीख चुके हो गए। अब चलते हैं हम लोग अपने स्टेप नंबर फोर की तरफ, जिसमें हम लोग क्रिएट करने वाले हैं अपने स्टोरी के लिए वॉइस, वो भी हम लोग एआई टूल की मदद से ही करने वाले हैं। तो चलते हैं हम लोग अपने स्टेप नंबर फोर की तरफ। तो स्टोरी का वॉइस क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को ओपन कर लेना अपना प्ले स्टोर और यहाँ से एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है जिसका नाम है वॉइस चेंजर फास्ट ट्यूनर। ये लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आएगा और इसी को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल हो जाने के बाद सिंपली आपको प्ले स्टोर को बंद कर देना है और जो भी आपकी स्टोरी थी उस स्टोरी को पहले कॉपी कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे नोटपैड को उस स्टोरी में कॉपी कर रखा है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे मेरी ये स्टोरी है ये वाली। तो सिंपली यहाँ से सबको सेलेक्ट ऑल करके हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे कुछ इस तरीके से। कॉपी कर लेने के बाद आपको अपना वॉइस चेंजर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना, जो कि आप लोगों ने अभी प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया। तो सिंपली ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन दिया हुआ है टेक्स्ट टू ऑडियो, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपने जो स्टोरी को कॉपी किया उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इस स्टोरी को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप लोग यहाँ पे नीचे देखोगे तो लैंग्वेजेस का ऑप्शन दिया हुआ है, सिंपली इस पे आपको क्लिक करना है और जिस भी जिस भी लैंग्वेज में आप अपने स्टोरी का आवाज बनाना चाहते हो उस लैंग्वेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मुझे यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज चाहिए तो यहाँ पे मैं हिंदी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। हिंदी को सिलेक्ट कर लेने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है वॉइस का। इस पे जब आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे नौ तरीके का वॉइस मिल जाता है। यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों वॉइसेस देखने को मिल जाते हैं। तो जो भी वॉइस यहाँ पे आपको अच्छा लगता है उस वॉइस को सिंपली आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे दो नंबर वॉइस को यूज कर रहा हूँ। तो सिंपली यहाँ पे मैं दो नंबर वॉइस को सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको यहाँ पे प्ले का यह बटन दिया हुआ है, आप चाहो तो इस पे प्ले करके सुन भी सकते हो कि कैसा वॉइस ये जनरेट करके दे रहा है। मैं आप लोगों को यहाँ पे सुना भी देता हूँ।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में एक लड़का और लड़की रहते थे। लड़के का नाम आदित्य था और लड़की का नाम सिया था। आदित्य और सिया बचपन से दोस्त थे और वे एक साथ बड़े हुए थे। वे एक ही
तो यहाँ पे इस वॉइस को अपने फोन में सेव करने के लिए नीचे यहाँ पे सेव का यह बटन दिया हुआ है। सिंपली आपको इस सेव वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो थोड़ा सा ये समय लेगा आपके इंटरनेट के ऊपर कर, ये डिपेंड करेगा और इस तरीके से एक नया इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। आने के बाद अब आप यहाँ पे अपने वॉइस को और अच्छा क्रिएट करने के लिए यहाँ पे बहुत सारा इफेक्ट आपको दिया हुआ है, आप चाहो तो इन इफेक्ट्स का भी यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहते हो ऐसे ही सेव करना तो सिंपली यहाँ नीचे सेव का बटन दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है फाइल नेम, तो सिंपली यहाँ पे फाइल नेम हम लोग यहाँ पे दे देते हैं ताकि जब हम लोग हम लोग अपने फाइल मैनेजर में इस फाइल को खोजे तो खोजने में आसानी हो जाए। तो सिंपली मैं इसको यहाँ पे नाम दे देता हूँ स्टोरी। स्टोरी दे करके सिंपली यहाँ पे एच डी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको इस ऑडियो को सेव कर लेना है। ऑडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि वॉइस चेंजर फास्ट ट्यूनर ये एक पेड एप्लीकेशन है। अगर आप इसके सर्विसेज यूज करना चाहोगे तो इसका सब्सक्रिप्शन आपको परचेस करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोगों को इसका सब्सक्रिप्शन महंगा लग रहा है तो इसका एक अल्टरनेट ऑप्शन भी मेरे पास अवेलेबल है और आपको अगर यूज करना है तो दिए गए इस व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को सिर्फ लाइक करना है और इसका स्क्रीनशॉट लेकर के, इसी पार्ट का स्क्रीनशॉट लेकर के आपको मुझे अपने मेरे व्हाट्सएप पे सेंड कर देना है। तो मैं समझ जाऊंगा कि आपको इसका अल्टरनेट ऑप्शन चाहिए, तो वो चीज मैं आपको वहां पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे हो जाता है हमारा फोर्थ नंबर स्टेप भी कंप्लीट। अब हम लोगों ने स्टोरी भी जनरेट कर लिया, स्टोरी रिलेटेड अपना फोटो भी जनरेट कर लिया और फोटो को एनिमेशन में भी कन्वर्ट कर लिया। और यहाँ पे हम लोगों ने इस एप्लीकेशन से वॉइस को भी जनरेट कर लिया। अब हम लोगों को करनी है अपनी स्टोरी को एडिट। तो एडिट करने के लिए चलते हैं हम लोग अपने फिफ्थ स्टेप की तरफ और ये हम लोगों का लास्ट स्टेप होने वाला है। तो एडिट करने के लिए मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ काइनमास्टर एप्लीकेशन का। तो यहाँ से मैं अपने काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। आप सिंपली जिस भी एप्लीकेशन से एडिट करते हो उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से रेशियो सेलेक्ट कर लेना है सोलह रेशियो नाइन ये वाला, क्योंकि आप लोग यूट्यूब के लिए वीडियोस को क्रिएट कर रहे हो। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली नीचे यहाँ क्रिएट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने आपका गैलरी ओपन हो जाएगा और आपको चले जाना है उसी फोल्डर में जिस फोल्डर में आपने अपने फोटोज और फोटोज के एनिमेशन को क्रिएट करके रखा था। और यहाँ से आपको वन बाय वन करके अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग फोटोज को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने एक ही फोटो को सेलेक्ट किया ताकि मैं आपको समझा पाऊँ कि स्टोरी को क्रिएट कैसे करना है। तो जैसे कि मेरा स्टार्टिंग का ये फर्स्ट फोटो है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली ये कोने में बटन है कट का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप इस इंटरफेस पे आ जाओगे। अब मैं आपको इसको सिर्फ प्ले करके दिखाता हूँ।
तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारा दोनों साइड से ब्लैक ब्लैक कॉर्नर दिखाई दे रहा है, जो कि देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो ब्लैक है लेफ्ट साइड और यहाँ पे भी आपको ब्लैक दिख रहा है, यानी कि लेफ्ट राइट दोनों साइड। तो सिंपली आपको इस लेयर को सेलेक्ट करना है, ये जो लेयर आपका है सेलेक्ट करने के बाद आपको चले आना है यहाँ पे पैन एंड जूम वाले ऑप्शन पे और इसको इस तरीके से जूम कर देना है ताकि आपका जो ब्लैक का कॉर्नर दिख रहा था लेफ्ट राइट साइड वो छिप जाए। इतना करने के बाद सिंपली आपको यहाँ जो इक्वल का बटन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ से बैक करते हैं और मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हो अब आपका इंटरफेस देखने में ज्यादा अच्छा लग रहा है। तो सिंपली अब हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे अपने ऑडियो को, स्टोरी वाले वॉइस को, ताकि हम लोग उसको सुन सके और अपने वॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे इमेजेस को हम लोग सेट कर सकें। तो वॉइस को हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे। तो ऐड करने के लिए यहाँ पे ये जो ऑडियो का बटन दिया हुआ है इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने जिस भी फोल्डर में अपने ऑडियो को सेव करके रखा है उस फोल्डर में चले जाना। तो सिंपली यहाँ पे नीचे आओगे तो ये फोल्डर्स का बटन दिखेगा और उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा जिस भी फोल्डर में आपका वॉइस है। तो I think यहाँ पे मेरा ये वॉइस है, स्टोरी नाम से मैंने सेव करा था, इस पे क्लिक करके हम लोग यहाँ से सुन लेते हैं।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में
ओके, यही वाला है। तो इसको ऐड करने के लिए सिंपली यहाँ पे प्लस का ये बटन दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपका स्टोरी यहाँ पे देखो नीचे ये ऐड हो चुका है। अब हम लोग यहाँ से इसको सुनेंगे और अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे इमेजेस को सेट करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ।
एक बार की बात है, एक
यहाँ पे वॉल्यूम को थोड़ा कम कर लेते हैं क्योंकि डबल माइक में जा रहा है मेरा।
एक छोटे से शहर में एक लड़का और लड़की रहते थे।
यहाँ पे देखो इसने बोला एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में एक लड़का और एक लड़की रहते थे और इसके आगे भी लाइन है और हमारा फोटो यहाँ पे छोटा पड़ रहा है, ये जो इमेज एनिमेशन है तो इसको हम लोग थोड़ा सा बड़ा करेंगे। तो आप, आप लोग इसको एनिमेशन को ऐसे खींच करके बड़ा नहीं कर सकते, तो उसके लिए आपको चले जाना है, ये जो स्पीड का बटन दिया हुआ है इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके इसके स्पीड को इस तरीके से 0.4 पे ला करके रख देना है, कुछ इस तरीके से। जैसे ही आप करोगे देखो इस एनिमेशन का लेंथ इतना बढ़ चुका है। अब आपको यहाँ से स्टोरी को प्ले करके सुनना है और उसी के अकॉर्डिंग हम लोग सेट करेंगे। कैसे करना है सब कुछ यहाँ से आप लोग ध्यान से देखो, मैं आप लोगों को बिल्कुल ही धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ से मैं इसको प्ले करता हूँ।
रहते थे। लड़के का नाम आदित्य था और लड़की का नाम
अब हम लोग इसके आगे वाले फोटो को ऐड करेंगे। तो ऐड करने के लिए आपको चले जाना है यहाँ मीडिया वाले पे और चले जाना उसी फोल्डर में जिसमें आपने अपनी स्टोरी का फोटो यहाँ पे डाउनलोड करके रखा है। तो सिंपली यहाँ से मैं फोटोज को ऐड कर लेता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने वन बाई वन करके सारे फोटोज को यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है। अब इसको एडजस्ट कैसे करना है, शुरू से आपको प्ले करना है इस स्टोरी को और सुनते जाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको प्ले करता हूँ, आप लोग यहाँ पे सुन सकते हो।
लड़का और लड़की रहते थे। लड़के का नाम आदित्य था और लड़की का नाम सिया था।
आदित्य और सिया
तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो हमारा सेकंड वाला फोटो आया इसमें कोई एनिमेशन नहीं है। तो इसमें एनिमेशन डालने के लिए सिंपली आपको इस सेकंड लेयर वाले फोटो को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके इसके लास्ट एंड पे आ जाना है। जैसे कि फोटो देखो यहाँ लास्ट पे खत्म हो रहा है। यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको इस तरीके से स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा पैन एंड जूम, ये वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना दोनों उंगली इस स्क्रीन पर रखना है और इस तरीके से ऐसे करके इसको छोटा कर देना है, कुछ इस तरीके से। कर देने के बाद यहाँ से हम लोग इसको बैक करेंगे और इसके लेयर को कुछ खींच करके हम लोग इस तरीके से बढ़ा देते हैं। अब हम लोगों को यहाँ से प्ले करके सुनना है कि स्टोरी में आखिर क्या चीज बोल रहा है और उसके अकॉर्डिंग कैसा फोटो दिखना चाहिए। तो यहाँ से मैं प्ले करता हूँ।
और सिया बचपन से दोस्त थे और वे एक साथ बड़े हुए थे। वे एक ही स्कूल में पढ़ते थे।
अब यहाँ पे देखो ये बोल रहा है वो एक ही स्कूल में पढ़ते थे, तो हम लोग का ये जो फोटो है यहाँ पे ये बड़ा हो रहा है, तो इसको हम लोग यहाँ से कट कर देंगे। तो सिंपली इसको इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जाएंगे ट्रिम एंड स्प्लिट, ये वाला कैची वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे जाकर राइट पार्ट हमारा फालतू है तो सिंपली ट्रिम राइट कर देंगे तो ये कट जाएगा। अब यहाँ से मैं आपको प्ले करके फिर से सुनाता हूँ।
और वे एक साथ बड़े हुए थे। वे एक ही स्कूल में पढ़ते थे और एक ही कॉलेज में जाते थे। आदित्य और सिया दोनों ही बहुत अच्छे दोस्त थे।
तो देख सकते हो इस वाले फोटो में भी हमारा एनिमेशन नहीं हो रहा है, तो इसको एनिमेट करवाने के लिए फिर से आपको इसी लेयर को सिलेक्ट करना है जिस फोटो में आपका एनिमेशन नहीं हो रहा है। सेलेक्ट करने के बाद इसके लास्ट पॉइंट पे आना है इस फोटो के इस तरीके से। फिर आपको चले जाना है यहाँ पैन एंड जूम वाले ऑप्शन पे। आने के बाद सिंपली आपको इस फोटो को इस तरीके से छोटा कर देना है, कुछ इस तरीके से। करने के बाद सिंपली यहाँ से हम लोग बैक कर लेंगे और बैक करने के बाद आपको इस फोटो के लेयर को बढ़ा देना है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि स्टोरी प्ले करनी है और उसी के अकॉर्डिंग आपको ऊपर फोटो सेट करने हैं, ठीक है। ये चीज अगर आप ध्यान में रखते हो और ये सीख गए तो आप ऐसी स्टोरी बिल्कुल ही 10 मिनट के अंदर में क्रिएट कर लोगे। तो यहाँ से मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ।
एक दिन आदित्य को एहसास हुआ कि वह सिया से प्यार करता है।
अब देखो इसका अगला लाइन है कि एक दिन आदित्य को एहसास हुआ कि वो सिया से प्यार करता है, लेकिन वो जो फोटो हम लोग को दिखना चाहिए वो हमें नहीं दिख रहा है। वो फोटो हमारा यहाँ पे ऐड है, ये वाला। तो ये हमारा जो फालतू का पार्ट है इसको सिंपली इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको ट्रिम एंड स्प्लिट पे जाना है और जो फालतू का पार्ट है उसको यहाँ से कट कर देंगे। तो ये फोटो हमारा यहाँ पे इससे मैच हो जाएगा। अब मैं आपको स्टार्टिंग से प्ले करके दिखाता हूँ।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में एक लड़का और लड़की रहते थे। लड़के का नाम आदित्य था और लड़की का नाम सिया था। आदित्य और सिया बचपन से दोस्त थे और वे एक साथ बड़े हुए थे। वे एक ही स्कूल में पढ़ते थे और एक ही कॉलेज में जाते थे। आदित्य और सिया दोनों ही बहुत अच्छे दोस्त थे। लेकिन एक दिन आदित्य को एहसास हुआ।
तो देख सकते हो इस तरीके से आप अपनी स्टोरी को क्रिएट कर सकते हो। बस आपको वॉइस को सुनते जाना है और उसी के अकॉर्डिंग आपको ऊपर फोटोज को सेट करते जाना है। I hope ये चीज भी आप यहाँ पे समझ गए होंगे। तो इसी तरीके से आपको अपना पूरा स्टोरी को सेट कर लेना है और जब आपकी स्टोरी सेट हो जाए तो सिंपली इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के लिए ऊपर कोने में ये एरो वाला बटन दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से रेशियो रिजोल्यूशन सेलेक्ट कर लेना टेन एटी पी और इधर आपका फ्रेम रेट सेलेक्ट कर लेना सिक्सटी एफ पी एस और सिंपली आपको सेव एज वीडियो पे क्लिक कर देना है। तो ये एक्सपोर्ट होकर के आपके गैलरी में आ जाएगा। और इसके ऊपर ऑटो कैप्शन कैसे लगाना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। तो अगर आप लोग को वो भी जानना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि ऑटो कैप्शन कैसे लगाना है, उस पे ऊपर एक वीडियो बना दीजिए, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी काफी ज्यादा लंबा हो चुका है, इसलिए मैं इस पे इसको इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। और आप लोगों को ये वीडियो एडिटिंग कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो आज के इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।